ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा। Hello friends, मैं हूं मयूर। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे फाइव टिप्स के बारे में बताऊंगा, पांच ऐसी बातें आपको बताऊंगा जिन पे फोकस करके आप अपनी सिंगिंग को बेहतरीन कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं। Subscribe करें मेरा चैनल और साथ ही बेल आइकन को दबाएं मेरा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सबसे पहला पॉइंट जो मैंने रखा है वो है कि सिंगिंग को बेहतर करने के लिए आपको एक तो ज़्यादा से ज़्यादा सुनना है और तरह तरह के म्यूज़िक को सुनना है, अलग अलग सिंगर्स को सुनना है। ये ना करें कि क्या कहते हैं आपने एक सिंगर फिक्स कर लिया जिसको आप पसंद करते हैं और सिर्फ उसी को सुन रहे हैं। आप बहुत जितना ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे उतना ज़्यादा आप म्यूजिकली रिच होंगे। तो जो जो सिंगर्स हैं उन्होंने बहुत खूबसूरत कुछ कुछ चीज़ें की हुई, हो सकता है हम उन्हें पसंद नहीं करते हों, लेकिन आप देखें कि हर सिंगर ने एक अपना मुकाम बनाया है तो उसके पीछे कुछ न कुछ तो वजह है, कुछ तो टैलेंट है। तो सुने ज़रूर, सबको सुने। और इसी तरह कोई एक ख़ास तरह के म्यूज़िक की कैटेगरी डिसाइड ना करें, हर तरह का म्यूज़िक सुनें जो समझ आता है। सुनने के लिए बहुत ज़रूरी है। ये मैं नहीं कह रहा कि आपको हर तरह का म्यूज़िक गाना है, आपको सुनना है। जितना ज़्यादा सुनेंगे उतना ही ज़्यादा आपकी सिंगिंग बेहतर होगी। दूसरा पॉइंट है कि एक रीजनेबल टाइम अपने रियाज के लिए आप निकालें। आपको थोड़ा टाइम अपने को कह सकते हैं आत्ममंथन के लिए, अपने को देखने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए आपको रियाज के लिए समय थोड़ा या ज़्यादा ज़रूर निकालना है, जो आपको आपकी सिचुएशन, आपके हालात जो अलाउ करें, तो वो बहुत ज़रूरी है। आप ये ना समझें कि सिर्फ गाना गा लिया और उससे आपने सारी चीज़ मेहनत आपकी हो गई। गाना गाते रहने से भी इम्प्रूव तो होता है, लेकिन जो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं उनको डेडिकेटेड उस वे में करना बहुत ज़रूरी होता है। एक रीजनेबल टाइम आप निकालें। अगर आप क्लासिकल म्यूज़िक में इंटरेस्टेड हैं तो उसके लिए आपको उसके अकॉर्डिंग समय देना होगा। अगर आप लाइट म्यूज़िक ही पसंद करते हैं तो उसके लिए उस हिसाब से मैं यही कहूँगा कि मिनिमम twenty five to thirty minute आपको देना ही चाहिए, चाहे आप किसी भी तरह का म्यूज़िक सीख रहे हों, पसंद कर रहे हों। इससे ज़्यादा आप जितना देंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है। तीसरा पॉइंट है कि आपको सिंगिंग में अपना खुद का एक अपना अंदाज़ जो है डेवलप करना है। कभी भी किसी सिंगर को कॉपी ना करें। अक्सर हम देखते हैं कि एक ही सिंगर को गाते गाते हम उसके जैसा गाने लगते हैं, कई बार वैसा सुनाई देने लगता है। आप मेहनत कर रहे हैं तो क्यों ना अपनी एक पहचान बनाएं। अगर आप समय दे रहे हैं तो क्यों ना आपकी खुद की अपनी एक पहचान हो। हर तरह के सिंगर्स को आप गाएं, कभी भी एक सिंगर के पीछे अपने को फिक्स ना करें कि उसी सिंगर को आप गा रहे हैं। जैसा कि मैंने फर्स्ट पॉइंट में शेयर किया कि सब तरह का म्यूजिक सुने, हर सिंगर को सुने। इसी तरह किसी एक सिंगर को इतना फॉलो ना करें कि वो आवाज़ भी उसके जैसी आप निकालने की कोशिश करें।
ये आपका नेगेटिव पॉइंट होगा। अपनी खुद की एक यूनिक जो आवाज़ है उसको डेवलप करें, जो आपका singing का जो अंदाज़ है वो डेवलप करें। वो अगर आप फॉलो करेंगे तो वो आपकी अपनी पहचान होगी और वो आपको एज ए सिंगर रिस्पेक्ट वही दिलाएगी। अगर आप किसी को कॉपी करते हैं तो वो इतनी बड़ी बात नहीं है, चाहे आप बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो थोड़ी देर के लिए तो ये तो कह सकते हैं कि भाई बहुत अच्छी आपने मिमिक्री की या मैच कर दिया, लेकिन उससे वो वो लॉन्ग लाइफ आपके लिए अच्छी बात नहीं है। इसलिए अपना खुद का एक यूनिक जो अंदाज़ है, जो आपकी अपनी ओरिजिनलिटी है, उसको डेवलप करें, जो आपकी अपनी आवाज़ है। फोर्थ पॉइंट है कि हमेशा कोशिश करें कि लिरिक्स आपको याद हों। हम सब इस परेशानी से गुज़रते हैं कि हमें बहुत सारे गाने याद नहीं होते हैं, लेकिन कोशिश आपको ये करनी है कि गाना आप याद कर लें। अगर गाना आपको याद है तो आप बहुत ही खुले अंदाज में उस गाने को परफॉर्म कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से आप उस गाने के साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं। लेकिन अगर आपको पढ़ना पड़ रहा है, आप कहीं देख रहे हैं और फिर गा रहे हैं, तो वहाँ आपकी जो परफॉर्मेंस है, जो singing है, वो डाउन होती है, उतनी अच्छी singing आपकी नहीं रहती। कई प्रोफेशनल singers भी पढ़ते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ अलग अलग चीज़ें हैं। जैसे मैं ऐसा मानता हूँ कि अगर मेरे सामने लिरिक्स रखे हैं और मुझे अगर ज़रूरत है पढ़ने की, तो मैं उस पूरी लाइन को नहीं पढ़ रहा होता हूँ, सारे गाने को नहीं पढ़ रहा होता हूँ, वो मैं बैकअप के लिए रखता हूँ कि अगर इन केस मुझे कोई स्टेंजा याद नहीं है तो उसका फर्स्ट वर्ड मैं देखूँगा, उसी से मुझे पूरा स्टेंजा ध्यान आ जाएगा, याद आ जाएगा। तो बेसिकली गाना तैयार है तभी ऐसा होता है। तो पॉइंट यही है कि गाने को याद करें। फिफ्थ और सबसे लास्ट पॉइंट है कि हमेशा हर गाने को उसके ओरिजिनल स्केल में गाने की कोशिश ना करें। मुझे नहीं पता कि आपका स्केल क्या है, ओरिजिनल स्केल क्या है। हम सबके अपने अपने अलग अलग स्केल हो सकते हैं और ये गाने जो बनते हैं वो किसी खास सिंगर को ध्यान में रख के बनाए जाते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर सिंगर का गाया हुआ गाना जिस स्केल में उसने गाया मैं उसी में गा पाऊँगा, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं कि हर सॉन्ग को उसी स्केल में गा गाने की कोशिश करते हैं तो मे बी कुछ गाने आपकी रेंज से बाहर हो सकते हैं। इसलिए अपने को कभी भी फोर्स ना करें इस चीज़ के लिए कि जैसा स्केल गाने का है उसी में गाएं। आप उसको अपने स्केल के हिसाब से गाएं, उसका जो रूप है वो नहीं बदलता है। अगर आपने गाया, आपका नेचुरल रेंज उस गाने में जहाँ फिट बैठता है, उस गाने को अपने रेंज में ढाल के आप उस गाने को गाएं, आप ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे और जितना ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे उतना ज़्यादा उसमें जो है फील होगा उस गाने में। फील आप तब तक नहीं किसी गाने में डाल सकते जब तक कि आप खुद कंफर्टेबल नहीं हैं। अगर आप स्ट्रेस में किसी गाने को गा रहे हैं तो आप कुछ ज़्यादा उसमें नहीं कर सकते। आपका अटेंशन जो है पूरा गाने को मिलना चाहिए। इस स्ट्रेस में आप गाने को न गा रहे हों कि मेरे से नोट लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं, लगेंगे कि नहीं लगेंगे, बजाय उसके उसको अपने स्केल में गाएं, कंफर्टेबल होके गाएं, एंजॉय करें और उस उसमें पूरा फील उसको करने की कोशिश करें। तो ये तभी पॉसिबल है जब आपकी रेंज में आ जाए वो गाना। मे बी वो ओरिजिनल स्केल शायद उसका नीचा हो या ऊंचा हो, आप अपने में उसको लेके आएँ। आप गाना वो गाइए जो आप हंड्रेड परसेंट जिसमें अपना आउटपुट दे सकें। अगर आपने कोई पसंद का गाना भी चुन लिया और वो आपकी स्केल में नहीं था और उस वजह से आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं गया तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसलिए कोशिश करें कि आप अपनी रेंज में रह के ही हर गाने को गाएं। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.